अगर हमें गाडीका स्पार्क पलेग कोलना है और हमारे पास खुलने के जो भूजार हो नहीं है अब यह गोटि है लेकन इसमें दिक्क्त है क्या निक्क्त है कि जो इन पलग है यह पूरा इसके अंदर में और एक यह बाइक का जो पलग ओपनर है बाइक का पलग ओपन करने के लिए ये है तो इसको हम क्या करेंगे पलग है एक साइड में पलग आएगा और दूसरे साइड में जो सरिया है सरीय को इस साइड में हम खसा लेंगे और इसके बाद में यह हमारा नया पलग है जो चेंज करेंगे इसके बाद में फिर हम इसको पलग का जो यह होल है इसके अंदर इसमें डालेंगे और इसको खोलेंगे यह थोड़ा से उपर बॉननट में थोड़ा डएगा तो थोड़ा से देखकर और इससे पलक खुल जाएगा यह तब ही करना है जब आपके पास ओजार नहीं है और लोग डगा हुआ है बिलकुल कभी ओजार साफ पास में रख्या हुआ है लेकर ना फिर आप यह सोचों कि नहीं मैं अभी ऐसे ही खुल हुआ इस तरह ऐसे पलक हमारा खुल गया है थोड़ा सा यहां को दिक्कत कर रहा है तो पलक साथ खुल गया मैं निकाल लेता हूँ पलक को कि पलक है वह बहुत निच्चे है कभी निच्चे ही ना रहा जाए पलक निकालने से ताइम इसको थोड़ा ध्यान करना है कि कभी निच्चे ना छोटा हूँ तो एक पलक हमारा नेकल गया है अब इसको चेंज रहा है तो यह प्लग नया है इसको रिप्लेश करेंगे यह हमारा प्लग पुराना था इसको अटा देंगे तो पहले एक प्लग को चेंज कर लेते हैं और इसको डालने से पहले थोड़ा इसको ध्यान देना पड़ता है क्योंकि अगर प्लग टेड़ा लग गया तो चूड़ी खर लेंगे ताकि यह निच्छे अपने आप निकल के ना चला जाए उसके है कि इसको जो डिला ना इसको थोड़ा यहां से थोड़ा सा थोड़ी से पीट लेते हैं और उसके बाद में इसको डालेंगे तो यह निकले गानी उसके बाद राम से इसको पहले इसमें डाल देंगे ताकि टेड़ा ना ओप लग और इसको खाथ से गुमा के देख लेंगे कि पलग लग गया है नहीं लगा पलग ब सब्सक्राइब करें तो इसको ज्यादा टाइट नहीं करना है तो यह दूसरा पलग खोल लिया और मानलोग कभी ऐसा हो जाए कि पलग ना निकले इसमें फस्ट जाए नीचे से खुल जाए और इसके जो ओपना रिष्य ना निकले तो उसका एक तरीक्का यह है जो यह हमारे पलग के पलग है पलग की अडेप्टर उसको इसमें डालो दबाओ और निकाल लो तो यह हमारा जैसे जोगाड अगर उजार नहीं है और पलग वेरा चेंज करने हैं तो दूसरा पलग दो दूसरा पलग इसमें चेंज करते हैं अब है तो उसके बाद में अगर पलग लगाने में विद्कात आती है तो उसके लिए भी इसको अम्यूज कर सकते हैं इसको इसमें लगाएंगे और सिधा पलग लगा देंगे और एक या दो चोड़ी इसमें चड़ा के चड़ाने के बाद में इसको फिर निकाल लेगे यह लगी नहीं तो इसको पहल अपने के बाद में पलग नीचे रह जाएगा और फिर इसको अराम से वैसे ही टाइट कर देंगे कि अधिया थोड़ा सा लंबा है तो इसको थोड़ा आगे से काट भी सकते हैं कि यह बार-बार बोनिट में लग रहा है और इसको थोड़ा हलका सा टाइट करना ज्यादा है होने के बाद में इसको पलक का जो अपनर रहे उसको निकाल लेंगे और फिर एक बार चेक कर लेंगे लूज तो नहीं है